हाई गाईज वल्कम पैक्ट में चानल कैसे हूं आपसम आज मैं आप लगों के साथ एक स्किन के रूटिन शेयर करूंगी एंड राइट ना आप देख सकते हो मेरे फेस के पर कोई मेकप नहीं है हा मैंने लिप्स्टिक अंड काजुल जरूर लगा लिया था एंड लेकिन मैं अब यह अपनी स्किन के रूटिन कंपलीट की है वेकली स्किन के रूटिन है बहुत सारे ब्रैंड्स है और ड्रग स्टोर ब्रैंड्स है रीजनेबल प्रॉडप्स है लेकिन इनके ऊपर और आपको डिसकाउंट मिल रहे हैं सिरफ आज के दिन के लिए आज है पॉपल.com के पर सेल स्किन केर सेल है तो इसमें कौन कौन से ब्रैंड्स है मैं अपको थोड़ा सा दिखा दू मैक्सिम आपको 30% अप डिसकाउंट मिल जाएगा इसमें हैं बाइटिक, सेंटिवेंस, प्लम, वाओ, अरोमा मैजिक, लोटस, ग्रीन बेरी, एवर्यूथ, एवर्यूथ, ए प्लस सारे प्रोड़क्ट्स के मैं आपको परचेज लिंक्स प्रवाइड कर दूगी तो आप जाकर जरू चकाउट कर ले ना सिरफ आज के दिन के लिए सेल है कल ये सारे प्रोड़क्स महेंगी हो जाएगे ठीके तो डियर आज मैंने के साथ शेयर करूंगी सारे चल रहा तो जो जाकर जरूर करी लो अगर अगर ये विली पैकेजिंग खरीते हो तो इसमें तो आरे एक के साथ एक फ्री मिलता है ठीक है ये प्रोड़क्ट आज की वीडिवे मैंने नहीं यूज किया बागी के जितने प्रोड़क्स हैं सब को यूज किया है चलो फटवर सब आप स्कीन के रूटीन देख लो एंड लेट सब से पहले मैं यूज करूंगी बाइटी का बायो नीम प्यॉरिफाइंग फेस वाश आप सब को पता है कि मुझे नीम के प्रोड़क्स जादे पसंद आते हैं एंड ये पता नी मेरी चीक के उपर क्या हो गया था छोटा स दान हो गया थे जिसको मैंने अपने नेल्स के साथ किया एंड वह इतना बहुत बड़ा दाग बन गया बेवकुफी मेरी अब मैंने अपने फेस के उपर स्प्रे किया था गुट वाइप्स का रोज वाटर फेशल मिस्ट अ बात्रू में हो ता पानी यूज कर लेन अपने म पिंपल्स की अगर प्रॉब्लम है तो अब मैं अप्लाई करूंगी स्क्रब स्क्रब के साथ मसाज करूंगी यह है बायो एक्टिव का स्क्रब ग्रीन बैरी का इसका मैंने अल्रेडी रिव्यू किया हुए अपने चानल के उपर इन डिटेल में यह डीटैन स्क्रब है इन पारिकल से बहुत सइवले हैं ना तो मोटे हैं ना तो ऒल ऴले हैं बलकुल बिल्कुल सइवाल ह Deckje हो हैं थोड़ा सिसको मैंने अपने फेस के उपर लगा लिया एंड वेट कर ऴो अपने फेस को गुड़ वाईब्स। के साथ क्योंकि ड्राई finding का स्क्रॉबिंग मत किय यह तो मैंने अपनी वीडियो को फास्ट किया हुआ है इसके आपको फास्ट नजर आ रहा होगा फो लाइट हैंड से अपनी स्क्रबिंग किया करो अगर आपके लिप्स के आसपास थोड़ी ब्लैकनेस है तो वहां पर भी करो यह टैनिंग को भी हटाता है तो बस अब मैंने वाश कर लिया दो मिनेट स्क्रब करने के बाद अब मैं अपलाई करूंगी अब यह वला स्क्रब यार एक बर जरूर ट्राई करना मुझे बहुत पसंद आया अब मैं अपलाई करूंगी एवरियूत का फेस पैक यह है कुकुमबर एंड एलोवेरा वला फेस पैक खीरे और एलोवेरा वला फेस पैक है यह भी बहुत सही वला फेस पैक है मुलतानी मिट्टी इसके अंदर डाला लेकिन यह स्किन को ओवर ड्राई नहीं करता अच्छा वला इसका कंसिस्टेंसी भी इतनी ड्राई नहीं रख्योंगी बहुत अच्छी वली इन्होंने कंसिस्टेंसी रख्योंगी तो मुझे अच्छी लगी पूरे फेस के उपर अपना मैं फेस पैक अप्लाई कर लूँगी फेस पैक आपने रोज नहीं लगाना सिरफ हफते में आपने एक बार लगाना है बहुत जादी ओली स्कीन है तो चलो दो बार आप लगा सकते हो 20 मिनट के लिए मैं इस फेस पैक को अपने फेस के उपर छोड़ दूँगी थोड़ा सा नेक के उपर भी लगा लूँगी 20 मिनट के बाद आप देख लो मेरा फेस बिल्कुल फेस पैक ड्राई हो चुका है 20 मिनट के बाद तो अब मैं इसको अपना वाश कर लूँगी वाश करने के बाद नैचरल ही आप देखोगे स्कीन कितनी क्लीन लग रही है थोड़ा सा ग्लो ग्लो सा लग रहा है तो यार आप ये वाले फेस पैक को तो जरूर जरूर चाही करना मुझे बहुत पसंद आया एवरियूत का है एंड़ प्राइस भी इसका साही है तो सारे प्रोड़क्स के यार परचेस लिंक्स आप देख लेना अब मैं अप्लाई करूंगी प्लम का टोनर ये आपने देखा होगा मेरी पहले वाली वीडियो में मैंने इसको रेगुलर्ली अप्लाई कि आप तो इसमें बहुत थोड़ा सा रह गया है ग्रीन टी अल्कोहल फ्री टोनर है ये टोनर हम इसलिए लगाते हैं ताकि हमारे जो भी पोर्स होते हो श्रिंक हो जाएं मिनिमाईज हो जाएं और डेफिनेटली डियर मेरा खुद का एक्सपीरियंस बोलता है कि जब मैं पहले बीच में टोनर नहीं लगाती थी तो मुझे पोर्स की प्रोबलम होगी थी अब मैं रेगूलर बेसिस पे टोनर लगाते हुए तो मेरे पोर्स बिल्कुल श्रिंक हो चुके है तोनर जरूर लगा करो इसके मत किया करो अब मैं apply करूंगी aloe vera gel लेकिन सिर्फ aloe vera gel नहीं लगाऊंगी उसके अंदर मैं डालूंगी lavender essential oil आप लग पूछते हो कि हम अपनी essential oil को अपने daily routine में कैसे include करें तो dear आपने जो टोनिंग कर ली उसके बाद आपने थोड़ी से aloe vera gel लेनी है उसके अंदर सिर्फ एक drop डालना है essential oil का एक drop से ज्यादा मत डालना वो तो निकलनी रहाता है इसलिए मैंने इतनी बार shake किया mix कर लो aloe vera gel में essential oil को और बस आपने अपने face के उपर apply कर लेना है अगर आप किसी cream में नहीं mix करना चाहते है या अगर आप confused हो रहे हो क्या मैं उस cream में mix करूँ ना करूँ इतना confusion होने की ज़रुवत नहीं है simple aloe vera gel में essential oil डालो mix करो हाँ दो तिन मेंट के लिए आप उसको अच्छीरा से absorb होने दो हर चीज करने के बाद ना थोड़ा तो इसको skin में absorb होने दो अब मैं यूज करूँगी blossom culture aroma magic की vitamin c day cream अभी अभी इसका review डाला था इसकी consistency भी बहुत सही है तो इसको मैं apply करूँगी फेस के उपर चिप चिप भी नहीं करती लेकिन मॉस्चराइज कर देती vitamin c है तो आपको पता है pigmentation के उपर यह काम करेगी अच्छीता से आप इसके साथ massage कर लो अब यह day का time है तो मैं यहाँ पर apply करूँगी lotus की sunscreen matte gel है यह spf 50 के साथ है and one of the best sunscreen है मुझे बहुत पसंद है थोड़ी सी बस sunscreen लोगी winters का time में इतनी क्या लगानी बट इसको sunscreen को के लगाते कैसे हैं बहुत जाद आपने इसके साथ massage नहीं करनी spread कर देना है and spread करके छोड़ दो अपने face के उपर बहुत जाद है इसको इतना मत massage करो कि आपके skin के अंदर वो जाए हमने एक layer बनानी होती है सिरफ sunscreen की आप देख सकते हैं मैंने इसको छोड़ दिया है पांच ब्रट के बाद ही अपने आप skin के अंदर absorb हो जाएगी तो बिलको नाच्रल सी लगेगी आपको लगेगी नहीं आपने face के उपर कुछ लगा जाए है अब मैं लगाऊंगी lotus की lip balm यह strawberry lip balm थी यह भी बहुत सही वाली lip balm है lotus की बाइदवे आज की वीडियो मैंने जितने भी products लिए उसके हैं सब के उपर offer चल रहा है प्लीज आप जाके एक बार description box जरूर चेक आउट कर लेना सारे products के पर cheese links भी चेक आउट कर लेना यह है sand defense का body lotion winter वाली edition है और भी मिल जाएंगे तो winters में वो मत लेना यही वाला लेना बहुत सही वाला body lotion है जरूर इसको try करना यह थी मेरी skincare routine complete अब आपने एक skincare routine भी देख ली सारे के सारे products बहुत जादे affordable brand को belong करते हैं सारे के सारे brands अच्छे हैं offer चल रहा है तो offer का भी आप जरूर फाइदा उठाओ and एक दो चीज ने थी जो मैं आप लोगों के साथ इन्हों mention करना चाती थी जैसे अगर आप essential oil use करना चाते हो तो cream के अंदर अगर आप नहीं mix करना चाती क्योंकि हर cream के अंदर essential oil mix करें ना करें इतनी confusion होती है इतने question होते है तो simple सी बात है भाया अलवेरा जल उठाओ essential oil mix करो कोई भी brand हो कोई भी company हो सिरफ थोड़ी से अलवेरा जल में एक drop डालना है that's it छोड़ी छोटी बात है थी जो मैं आप लोगों के साथ इन्हों अपनी वीडियो के through information provide करने के कोशिश करती हूँ sunscreen कैसे लगाना है तो अच्छी तो उसे massage नहीं करना just pat करना होते है यह छोड़ी छोड़ी पाते होते जो बस मैंने आज की वीडियो में आप लोगों साथ शेयर की skincare routine भी share कर दी सारे products के purchase links डाल दी है और अफर आप लोगों को बता दिया है तो बस यही थी आज की वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप लोगों नहीं यार वो तो मैंने बताया ही नहीं आपने क्या करना वीडियो को like कर देना वेल चानल को subscribe कर देना friends family साब के साथ share कर देना जो लोग मुझे first time देख रहे है और अगर आप मेरी वीडियो को देख रहे हो तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग दे तो चानल को subscribe कर देना red button को आपने hit करना है और साथ में जो bell button है तिंग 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 आपने उसको भी ज़रूर hit कर देना है ताकि साथ आके share कर देती हूँ बता दे तो भाई यह offer चल रहा है यह वो चल रहा है ठीके तो क्या होता है कि कुछ लोग मुझे comment करने लग जाते कि popl.com की यह agent है उन्होंने इसका channel खरीद लिया है you know foolish बाते foolish बाते भाया मेरा channel है मेरी दिन रात की महनत है किसी ने मेरे channel को नहीं करोगे आपको लगेगा यह तो update ही नहीं करती ना तो यह खुद update है ना तो यह खुद update हमें करती है हमारे अगर यह पैसे ही नहीं बचा रही अगर आज मैंने आपको offer बताया ठीक है definitely आप जाओगे offer का फाइदा उठाओगे तो फाइदा किसका होड? ultimately घूमफर के भी यह से बचते हैं मेरे सिरफ एक deal बताने से तो मिझे खुशी होगी ठीक है समझो या मत उल्टा सिदा बोला करो गुरा लगता है so till then bye मैं किसी की agent नहीं हो मेरा channel है मैं ही एक owner हूँ इस channel की till then bye